Friends, MCC all India quota की counselling within two week start हो सकती है। क्या क्या नए चेंजेस हैं इस बार, ये हम इस वीडियो में बात करेंगे। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखेंगे तो एक एक चेंजेस, क्योंकि मैं कंसल्टेशन करता हूं, मुझे पता है कि बच्चे कहां प्रॉब्लम फेस करते हैं, कौन कौन सी ऐसी दिक्कतें हैं जो फेस करते हैं वो ऑल इंडिया कोटा की Counselling में, फ्रॉम चॉइस फिलिंग से लेके किस तरह से उनको स्विचिंग करनी है State Quota से ऑल इंडिया कोटा, ये सारी चीज़ें मैं कोशिश करूंगा कि इसी वीडियो में कवर करूं। MCC ऑल इंडिया कोटा की Counselling में सबसे इंपॉर्टेंट बात ये होती है कि आप जो भी Counselling की डिटेल फिलअप करें ऑल इंडिया कोटा की, वो राइट फिलअप करें। मैं पिछले साल का एक एग्जांपल देता हूं। एक बच्चा था अंकित, जिन्होंने 701 मार्क्स स्कोर किए थे आउट ऑफ 720। वो मेरे पर्सनल कंसल्टेशन में आया था और उसने ये सोचा कि वो जनरल में आता है ऑल इंडिया कोटा की लिस्ट में, और था वो ओबीसी एनसीएल, मींस उसके पास ओबीसी एनसीएल सर्टिफिकेट तब बना, तब उसे पता चला जब Counselling की डिटेल उसने फिलअप कर दी थी। तो हमारा जो मैंने भी अपनी तरफ से कोशिश ये की थी कि Mcc को किसी तरह से मेल किया जाए, इवन एनटीए को भी मेल किया जाए, किसी तरह से कैटेगरी चेंज हो जाए, means from general to OBC NCL category change option नहीं होता है, इसलिए उसको इसका खामियाजा भुगतना पड़ा। उसका मेरिट बेस पे एम्स न्यू दिल्ली आसानी से हो जाता, लेकिन नहीं हुआ because of category. इसलिए मैं पिछले भी वीडियो में जब आपका एग्जाम होता था तभी कहता था कि कैटेगरी की गलती बिल्कुल मत करिएगा, तो जो भी कैटेगरी है सेंट्रल लिस्ट में है वही कैटेगरी फिलअप करिएगा। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि कैटेगरी के बेस पे ही आपका सिलेक्शन होता है। हाँ, अगर आप गलती से ओबीसी फिलअप कर दिए या फिर एससी फिलअप कर दिए या फिर एसटी फिलअप कर दिए और आप जनरल कैंडिडेट्स हैं तो आपकी रिवर्स स्विचिंग तो पॉसिबल है, क्योंकि जनरल रैंक तो सबकी मीन्स कॉमन रैंक होती है, मीन्स सबकी ही रैंक होती है चाहे किसी कैटेगरी की हो, तो उस बेस पे आपकी Counselling हो सकती है। लेकिन अगर आप ओबीसी एनसीएल हैं और आपने जनरल फिलअप कर दिया और आप सोच रहे हैं जनरल से ओबीसी एनसीएल या एससी हो जाए, तो ऐसा पॉसिबल नहीं, क्योंकि उससे पूरी जो कैटेगरी रैंक है वो प्रभावित होगी और नया ऐसा कुछ नहीं होगा। तो बहुत ही ध्यान से ये सारी चीज़ें करिएगा। अब MCC ऑल इंडिया कोटा की Counselling में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट बात है, कैसे आपकी Counselling होगी, क्या इस बार नया होगा, किस तरह से आपको प्रोसीड करना है, ये हम चलिए आगे इसमें बात करते हैं। स्लाइड को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक देखें तो आपको समझ में आएगा। अब केवल यही कि नहीं हमें तो सब कुछ पता है, यही सब कुछ पता वाली जो सोच होती है, इसकी वजह से आप Counselling में गलतियां कर देते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फ्रेंड्स, इन डिटेल हम बात करेंगे। सबसे पहले तो ये बात कर लेते हैं कि MCC मीन्स टोटल Counselling आपकी किस तरह से होती है।
Counselling की बात कर लें, एमबीबीएस या बीडीएस की, या फिर आपकी जो भी कोर्सेज़ हैं, एमबीबीएस बीडीएस की बात कर लेते हैं, ठीक है। Counselling जो होती है वो दो पार्ट में डिवाइड होती है। एक होता है AIQ 15% सीट्स के लिए और एक होता है State Quota जो बची हुई 85% सीटें हैं उनके लिए, ठीक है। तो हम आज AIQ की Counselling के बारे में बात करेंगे। अब एनएमसी ने क्या कर दिया है, पहले क्या होता था कि जो शेड्यूल होता था आपका, State Quota की अलग Counselling चल रही है, ऑल इंडिया कोटा की अलग Counselling चल रही है, इसका राउंड वन राउंड टू फिनिश हो गया तो लोग State Quota की शुरू करते थे। लेकिन अब एनएमसी ने क्या कर दिया है फ्रॉम प्रीवियस ईयर कि अब इसका राउंड वन चलेगा, ठीक है, साथ ही साथ एक दो दिन बाद State Quota का राउंड वन चलेगा, इसका राउंड टू चलेगा, फिर State Quota का राउंड टू चलेगा, फिर इसका मॉपअप चलेगा, फिर State Quota का मॉपअप कुछ दिन बाद चलेगा, फिर स्टे चलेगा, फिर State Quota का स्टे चलेगा अगर सीटें बची हुई तो। मीन्स अब क्या कर दिया इन्होंने, शेड्यूल कुछ इस तरह से रखा। पहले होता क्या था कि इस तरह से शेड्यूल ना होने की वजह से बहुत सारे बच्चे ऐसे होते थे जो State Quota में ही फंस जाते थे, ऑल इंडिया कोटा में आने का मौका नहीं मिलता था, या फिर कुछ बच्चे ऑल इंडिया कोटा में ही फंस जाते थे क्योंकि, क्योंकि वहाँ पे फिर एक Counselling के एक पर्टिकुलर राउंड के बाद फिर आपको अलाउ नहीं किया जाता है स्विचिंग, तो फिर State Quota में नहीं आते थे। इससे क्या हुआ कि अब पैरेलल Counselling चलेगी ऑल इंडिया कोटा और State Quota दोनों की, तो इसका राउंड वन ख़त्म होगा, रिजल्ट आएगा, इसका राउंड वन उसी समय चल स्टार्ट होगा। मतलब ये कि ये दोनों एक दूसरे को प्रभावित नहीं करेंगे। इससे पहले क्या होता था कि यहाँ पे दो राउंड की Counselling होती थी, स्टेट को कई कई सारे ऐसे स्टेट है जिसमें राउंड वन की भी Counselling स्टार्ट नहीं होती थी। तो अब ये रेगुलरिटी आ रही है, तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि सीट ब्लॉकिंग बचेगी, ठीक है, और बच्चे आसानी से सीट पाएंगे। ये तो रही कि किस तरह से शेड्यूल आने वाला है। अब Mcc की Counselling के बारे में बात कर लेते हैं। Mcc की Counselling बहुत ही जल्दी स्टार्ट हो सकती है। जब मैंने कहा कि टू वीक के अंदर, टू वीक के अंदर स्टार्ट हो सकती है आपकी Counselling, तो टू वीक के अंदर स्टार्ट हो सकती है। और Mcc Counselling शुरू कैसे होती है, यहाँ पे क्या होता है कि सभी स्टेट के जो पंद्रह परसेंट सीटें हैं गवर्नमेंट की, हर स्टेट की, वो यहाँ पे आती हैं, उनकी Counselling ऑल इंडिया कोटा के थ्रू होती है, Mcc कराता है। और इसको, इसके लिए जो एलिजिबिलिटी होती है वो सभी स्टेट के कैंडिडेट्स इन सीटों को क्लेम कर सकते हैं। मीन्स आपकी जो रैंक होगी, रैंक के हिसाब से आप, आपको सीट मिल जाएगी किसी भी स्टेट की।
तो वो ऑल इंडिया कोटा के थ्रू आपका सिलेक्शन माना जाएगा। अब Mcc की Counselling किस तरह से होगी? Mcc की Counselling अगर हम इस बार बात करें तो चेंजेस क्या हैं? पहली बात, Mcc में राउंड वन का राउंड वन की Counselling शुरू होगी, ठीक है। राउंड वन का रिजल्ट आ जाएगा, round one result, allotment result, ठीक है, ठीक है। तो जिन बच्चों को यहाँ पे लेना होगा वो अपनी सीट फाइनल कर देंगे, जिनको फर्दर Counselling में नहीं जाना होगा, और जिनको फर्दर Counselling जाना होगा वो अपग्रेड ऑप्शन चूज़ करेंगे, अपग्रेड ऑप्शन चूज़ करेंगे, ठीक है। साथ ही साथ सेम यही फंडा State Quota में भी रहेगा, State Quota में भी सेम यही फंडा रहने वाला है, ठीक है, कि राउंड वन में रिजल्ट आएगा और जिनको लेना होगा वो लेंगे, जिनको अपग्रेड चूज़ करना होगा वो अपग्रेड चूज़ करेंगे। तो ये राउंड वन की बात रही State Quota all India quota की। राउंड टू में क्या होगा? Round two MCC, round two MCC में क्या होगा कि जो बच्चे राउंड वन में अपग्रेड चूज़ किए हैं वो आ सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे उनका जब रिजल्ट आएगा, result of round two MCC, ठीक है, तो इसमें अगर आपने ज्वाइन कर लिया, ज्वाइन कर लिया मीन्स प्रॉपर रिपोर्टिंग कर दी, कॉलेज में जाके रिपोर्टिंग कर दी, ठीक है, डॉक्यूमेंट के साथ, तो फिर आपको रिज़ाइन करने नहीं दिया जाएगा, नो रेजिग्नेशन एक्सेप्टेड, ठीक है, तो आपको रिज़ाइन करने का मौका नहीं दिया जाएगा। ये तो रही बात। सेम यही फंडा इस बार State Quota में भी होने वाला है। नॉर्मली क्या होता था, नॉर्मली दोस्तों क्या होता था कि कुछ स्टेट ऐसे होते थे State Quota की Counselling में कि राउंड टू के बाद भी आपको अपग्रेड का ऑप्शन देते थे, अपग्रेड का ऑप्शन कि आप अपग्रेड करके ऑल इंडिया कोटा में चले आइए या कहाँ पे भी चले जाइए, किसी मॉपअप में चले आइए या फिर किसी भी Counselling में पार्टिसिपेट कर दीजिए, वहाँ पे कोई बाउंडेशन नहीं होता था। लेकिन अब क्या है, अब बाउंडेशन होगा, मीन्स Mcc और स्टेट, यहाँ पे राउंड टू में जो बच्चे ज्वाइंड हो जाएंगे, ज्वाइंट ज्वाइंट, ठीक है, जो भी ज्वाइंट हो जाएंगे मीन्स जो प्रॉपर रिपोर्ट करके डॉक्यूमेंट सबमिट कर देंगे, उनकी लिस्ट बनेगी। लिस्ट एक सॉफ्टवेयर डिज़ाइन किया है एमसीए ने, Mcc ने एक सॉफ्टवेयर डिज़ाइन किया है, ठीक है। उस सॉफ्टवेयर में यहाँ के राउंड टू ज्वाइन, यहाँ के राउंड टू ज्वाइन और राउंड वन ज्वाइन, यहाँ के राउंड वन ज्वाइन, Means round one round two from MCC and round one round two from state quota, all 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 states, सभी की लिस्ट आ जाएगी। यहाँ पे एक लिस्ट बनेगी और उनको ब्लॉक कर दिया जाएगा फर्दर Counselling के लिए। इससे पहले क्या होता था, स्टेट में मॉपअप तक बच्चे जाते थे, मॉपअप के बाद भी स्विचिंग कर देते थे, मीन्स ऐसा भी होता था, मतलब कोई बाउंडेशन नहीं होता था। लेकिन अब Mcc इनको ब्लॉक कर देगा, state quota round one round two को भी ब्लॉक कर देगा और all India quota round one round two के जो भी ज्वाइंट कैंडिडेट्स होंगे उनको ब्लॉक कर देगा। इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे फ़ायदा बहुत अच्छा होगा। इससे फ़ायदा दोस्तों ये होगा कि बहुत सारे बच्चे जो स्टेट से AIQ में स्विच करते, ठीक है, AIQ में उनको सीट अलॉट हो जाती थी, ठीक है, मॉपअप में या फिर किसी राउंड में, मॉपअप में या किसी राउंड में, फिर वो क्या कहते हैं, यहाँ की सीट उनको अच्छी नहीं लगी तो इसको उन्होंने छोड़ दिया, फिर से उन्होंने State Quota में चले गए, मतलब यहाँ की सीट उन्होंने आ, क्या कहते हैं, ब्लॉक कर दी, ब्लॉक कर दी, ठीक है, ब्लॉक हो गई। ये सीट किसी नीचे रैंक वाले को मिल सकती थी, लेकिन क्योंकि इस बच्चे ने यहाँ पे इसको ब्लॉक कर दिया, इसकी मनपसंद की सीट नहीं मिली, क्योंकि बच्चे जानबूझ के चॉइस फिलिंग करते हैं। बहुत सारे बच्चे होते हैं कि भैया चलो चॉइस फिलिंग कर देते हैं, क्या जाता है, ठीक है, तो ऐसी करते हैं, ऐसी सोच रहती है बच्चों की, जिसकी वजह से ये होता है। अब ये राउंड वन राउंड टू का लफड़ा ख़त्म, यहाँ पे राउंड वन राउंड टू के बच्चे आ ही नहीं सकती, मतलब round one round two AIQ और round one round two state, ये सारे बच्चे ब्लॉक हो जाएंगे। मतलब ये कि इसके नीचे रैंक वाले, नीचे रैंक वाले जो बच्चे होंगे जिनको सीट नहीं मिली होगी, वही फर्दर Counselling में मीन्स मॉपअप में या फिर स्ट्रे में जाएंगे, ठीक है। तो इसका सीधा सीधा प्रभाव ये पड़ेगा कि सीट ब्लॉकिंग आपकी रुकेगी, अनफिल्ड सीटें नहीं रहेंगी। लास्ट ईयर 200 से ज़्यादा, 200 प्लस GMC MBBS seats unfilled रह गई थी, मीन्स कहीं पर भी वो उनका एडमिशन ही नहीं हुआ था उस सीट में, मीन्स कॉलेज में वो वैकेंट सीट रह गई। क्यों? क्योंकि सीट ब्लॉकिंग की वजह से। तो ये नहीं होने वाला है। और Mcc की जो Counselling है दोस्तों, Mcc की जो Counselling है वो जैसे मैंने कहा कि दो चार राउंड होंगे, round one, round two, mop up, stray. हालांकि कभी-कभी क्या होता है, स्ट्रे के बाद भी सीटें बनती है तो स्पेशल स्ट्रे करवाते हैं वो, पिछली बार उन्होंने करवाया था, उसके बावजूद भी स्पेशल स्ट्रे का Counselling करने के बावजूद भी बच्चों ने सीट ब्लॉक की और 200 प्लस MBBS की गवर्नमेंट सीट अनफिल्ड यहाँ पर उन्होंने ब्लॉक करके छोड़ दिया, ठीक है। तो ये चार राउंड की Counselling टोटल आपकी पॉसिबल है। पांचवा राउंड डिपेंड कि किस तरह से सीटें वैकेंट रह जाती हैं। इसके बारे में सोचना होगा Mcc को कि ये जो 200 अनफिल्ड सीटें गई हैं ये बचें इस बार। वैसे बचने के चांसेस है क्योंकि ये राउंड वन राउंड टू स्टेट और AIQ दोनों में ब्लॉक करने वाले हैं बच्चों को, तो इससे फ़ायदा होगा और लो स्कोर पे अच्छा कॉलेज मिलने के चांसेस होंगे। कुछ इस तरह से हो सकता है दोस्तों। और ध्यान से Counselling में पार्टिसिपेट करिए, फालतू की चॉइस फिलिंग मत करिए और जो कॉलेज लेना है केवल उसी को सेलेक्ट करिए जहाँ पे आपकी चॉइस है। That's all.